आज हम बनाने वाले हैं मटर, प्याज, टमाटर और हरी मिर्च का बहुत ही टेस्टी चटपटा सा नाश्ता। आप एक बार बना लेंगे तो हमेशा इसी तरीके से बना करके तैयार करेंगे। हमने जो टमाटर लिए हैं, एक टमाटर लिया है। टमाटर का जो बीज है, बीज नहीं निकाला है हमने। यदि आप बीज निकाल करके इस नाश्ता को बनाना चाहते हैं तो बीज बन, निकाल करके भी इस नाश्ता को बना करके तैयार कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी आज का यह नाश्ता बन करके तैयार होगा। हमने तीन चार हरी मिर्च ले ली है। तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं और मटर भी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं और कोई भी सब्ज़ी आपके पास हो तो और कोई भी सब्ज़ी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो चलिए हम इसको बनाना बताते हैं। इसको हम साइड में रखें। एक हमने बड़ा बर्तन ले लिया है और एक कटोरी हमने बारीक वाली सूजी ली है। यदि आपके पास मोटी वाली सूजी हो तो हम मोटी वाली सूजी से भी इस नाश्ता को बना करके तैयार कर सकते हैं। और एक कटोरी में हमने पानी ले लिया है और एक हमने नींबू ले लिया है। नींबू का जो रस है इस तरीके से हम पानी में सारा निचोड़ देंगे। बहुत ही टेस्टी खट्टा चटपटा आज का नाश्ता बन करके तैयार होगा। यदि आपके पास नींबू ना हो तो आप अमचूर पाउडर का भी प्रयोग कर सकते हैं। और जो हमने छिलके नींबू के थे, नींबू के छिलके हमने फेंके नहीं हैं, उसी पानी में डाल दिए हैं। अब जो हमने सूजी ली थी उस सूजी में हम थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते जाएंगे और उसका अच्छे से एक पेस्ट बना करके तैयार करेंगे। हमें बहुत ज़्यादा इसका पतला पेस्ट नहीं बनाना है। इस तरीके से हम जो नींबू का पानी था थोड़ा थोड़ा सा डालते जाएंगे और अच्छे से मिक्स करते जाएंगे सूजी को। जब आप इस तरीके से suji ka nashta बनाएंगे तो बहुत ही हेल्दी बनेगा और टेस्टी भी बनेगा। सभी को बहुत ही पसंद आने वाला है। हमने एक जो कटोरी में पानी लिया था वो हमने सारा पानी डाल दिया है और हमने कटोरी में दूसरा पानी ले लिया है। यकीन मानिए दोस्तों, इतना टेस्टी नाश्ता बनेगा कि आप कभी भी इस नाश्ते को बना करके खाएंगे तो आप कभी भी बोर नहीं होंगे। हमेशा इसी तरीके से नाश्ता को बना करके खाएंगे, वो भी बिना ऑयल का नाश्ता है और हेल्दी तो इतना होगा क्योंकि आप इसमें कई तरीके की सब्जियां डाल सकते हैं। हमने सूजी में पानी डाल दिया है। अब हमने जो सब्जियां ली थी सब्जियों को हम इसमें डाल देंगे। हमने मटर टमाटर को डाल दिया है और हमने मटर को डाल दिया है और प्याज को डाल दिया है। यदि आप प्याज ना खाते हो तो बिना प्याज का भी यह नाश्ता बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है। हमने थोड़ा थोड़ी सी सब सब्जियां बचा ली हैं और थोड़ी थोड़ी सी सब्जियां हमने इसमें डाल दी हैं और हाथ से हम इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखो हमें इसका इस तरीके से गोल बना करके तैयार कर लेना है और टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें नमक डालेंगे और थोड़ा सा हम इसमें साबुत जीरा डाल देंगे। यदि आप सौंफ डालना चाहते हैं तो थोड़ा सा इसमें सौंफ भी डाल दें और हम इसमें चटपटा फ्लेवर लाने के लिए पाव भाजी मसाला डाल देंगे। यदि आपके घर में पाव भाजी मसाला ना हो तो मैगी मसाला हो या फिर पास्ता मसाला हो, यदि आपके पास कोई भी मसाले ना हो तो आप इसमें गरम मसाला डाल सकते हैं। गरम मसाले से भी इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसको हम 10 मिनट के लिए सूजी को फूलने के लिए रख देंगे, क्योंकि हमारी जो सूजी है वो फूलती है, इसलिए हमने इसका जो घोल बनाया है थोड़ा पतला सा बनाया है। और ये हमने दो बॉईल किए हुए आलू ले लिए हैं और आलूओं को हम अच्छे से छील लेंगे। आज का जो नाश्ता है बहुत ही चटपटा बन करके तैयार हो गया है। और जो हमने आलू लिए थे ना, आलूओं को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। और जो हमने थोड़ी सी प्याज और मटर और हरी मिर्च बचाई थी उनको हमने इस तरीके से मिक्स कर दिया है। हम अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। यदि आपके पास थोड़ा सा चावल का आटा हो तो आप इसको इसमें चावल का आटा डाल दें, जिससे जो आलू है आपके हाथों में बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें नमक डाल दें और अच्छे से मिक्स कर देंगे। जो नाश्ता है आज का बहुत ही चटपटा और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी, वो भी बिना तेल का बन करके तैयार होगा। थोड़ा सा हमने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। ये हमारी कम तीखी वाली लाल मिर्च है, इसलिए हमने इसमें थोड़ी सी ज़्यादा डाल दी है। और लास्ट में हमने थोड़ा सा इसमें गरम मसाला डाल दिया है और अच्छे से हम सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद इनकी हम जैसे आलू टिक्की बनाते हैं, आप उसी तरीके से इसकी आलू टिक्की बना करके रख लें। देखो हमने ना तो इसमें चावल का आटा डाला है डाला है, ना ही हमने इसमें कोई और चीज़ डाली है। और जो हमने आलू की टिक्की है बना करके रख दी हैं। जब तक हमने इसकी तैयार किया है तब तक जो हमारी सूजी थी, सूजी भी फूल चुकी है। देखो हमें इस तरीके से चाहिए थी सूजी, तो हमारी उसी तरीके से सूजी हो चुकी है और अच्छे से फूल भी चुकी है। हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। ना तो हमें इसमें इनो डालना है, ना ही हमें इसमें सोडा डालना है। आज हम बिना इनो सोडा से बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही मुलायम नाश्ता बना करके तैयार करेंगे। इस तरीके से हमने कटोरियों में थोड़ा थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है, जिससे जो हमारा नाश्ता है कटोरियों की तली में चिपके नहीं और अच्छे से निकल आए। और आधी आधी कटोरियों में हमने इस तरीके से जो हमने सूजी का घोल बनाया था उसको हमने डाल दिया है। दोस्तों मैं आपको एक बार याद दिला दूं, यदि आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दें। और गैस पर हमने थोड़ा सा पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। पानी हमारा अच्छे से बॉयल होने लगा है।
इसी बॉयल पानी में हम जो हमने कटोरियों में सूजी का घोल भरा था उनको हम इस तरीके से रख देंगे और पाँच मिनट तक हम ढककर तेज़ गैस पर पकने देंगे। अभी हमें गैस को धीमा नहीं करना है। पाँच मिनट के बाद हम एक बार इसको चेक कर लेंगे। देखो जो हमारी सूजी है, सूजी थोड़ी सी पक चुकी है। पकने के बाद जो हमने आलू की टिक्की बनाई थी उनके ऊपर हम इस तरीके से टिक्कियों को रख देंगे। इसलिए हमने आपको पहले बताया था कि जो हमने कटोरियों में घोल भरा था वो हमें घोल थोड़ा खाली भरना था, क्योंकि जो सूजी है थोड़ी बहुत फूलती है। यदि चाहे आप इसमें ईनो सोडा डालें या ना डालें, फिर भी जो हमारी सूजी है फूलती है। देखो हमने इस तरीके से इनमें जो हमने बाकी का घोल बचा था उनको हम इसमें डाल देंगे। एक कटोरी हमारी थोड़ी ज़्यादा भर चुकी है। आप थोड़ा ध्यान दें बनाते समय कि इस इतना ज़्यादा ना भरें कि कटोरी के ऊपर से निकलने लगे, जैसे कि हमारी एक कटोरी में थोड़ा ज़्यादा हो गया है। और हमने इनको ढक दिया है, गैस को मीडियम कर दिया है। सात आठ मिनट के बाद हमने दोबारा से चेक किया है, उनके अंदर एक हमने चाकू डाली है। यदि आपके चाकू में थोड़ी गीली आती है तो आपको समझ लेना है कि जो आपका नाश्ता है अभी अच्छे से पका नहीं है। हमारी चाकू एकदम बिल्कुल साफ़ आ रही है, इसलिए कि समझ में आ रहा है कि जो हमारा नाश्ता है अच्छे से पक चुका है। कटोरियों को हम बाहर निकाल लेंगे, थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, इतना ठंडा होने देंगे कि हम कटोरियों को हाथ से पकड़ सकें। और एक थाली में इनको इस तरीके से टैप टैप करके निकाल लेंगे। बहुत ही अच्छा हमारा नाश्ता बन करके तैयार होगा। देखो कितना अच्छा हमारा नाश्ता बना है। सारा नाश्ता हमने इस तरीके से निकाल लिया है। यदि आप ऐसे ही सर्व करना चाहते हैं तो ऐसे ही सर्व कर सकते हैं, नहीं तो आप इस तरीके से कट करके इनको सर्व कर सकते हैं। यकीन मानिए दोस्तों, बहुत ही चटपटा, बहुत ही टेस्टी आज का नाश्ता हमारा बन करके तैयार हो चुका है। यदि आप किसी सॉस चटनी के साथ खाना चाहते हैं तो खा सकते हैं, नहीं तो आप थोड़ा सा गर्मा गर्म इसी तरीके से खा लें तो बहुत ही टेस्टी नाश्ता है। ठंडा होने के बाद ये ज़्यादा अच्छा नहीं लगता, इसलिए आप बनाने के तुरंत बाद थोड़ा गर्मा गर्म ही सर्व करके खा लें तो आपका जो नाश्ता है बहुत ही टेस्टी लगेगा।